हलोई फ्रेंण्स वेलकम् टो अगर्ड़ प्रेंद्स लेटशलन हां फांशी हम परेद दिख इती फांशिव टिक सेक्ट सेह्ट्थ कर आधार सेलने वाहिए स्था है है कि अपनी उट्फिक अक अपनी एक नई रॉनिट ऑफ मैस्ट्पार्मसीट है जो आपके लिए बेर इंपोर्टर्ट है इन बेसी साफ एक्जाम अगर आपने उसको नहीं देखी है तो आप हमारे डिस्कुप्शन बॉक्स में जाकर उसको देख सकते हैं जिसकी लिंक मैंने दे रखी है यहां पर थोड़ा को इंच्टेउस कर लिएको यहां ह21 मायइक ़ोड़ा सेंड़ीक्स क्या है उससी है या मेजर मेजर्मेंट होगा जो आपने माइक्रो मैक्रो पता लगया उसका सेप क्या है पार्टिकल का नंबर क्या है पार्टिकल का बॉल्यूम क्या है उन सभी को जो हम इस्टिडी करते हैं उसी की स्टिडी को माइक्रोमेटिक्स करते हैं इसका फर्स्ट कुछन इसी से डिटेड है, माइक्रो मेरिटेक्स, जैसे आप देखिए, माइक्रो मेरिटेक्स is the study of, यहाँ पर आप्सन को देखिए, पार्टिकल साइज, पार्टिकल डिस्टिवियूशन, पार्टिकल सेप, और आल आप दाइबव, यहाँ पर माइक्रो मेरिटेक्स जो तर्म है, उसमें हम किसी भी पार्टिकल के साइज, डिस्टिवियूशन, उसका सेप, उसका सर्फेस एडिया, इन सभी को हम उसमें study करते हैं, यहाँ पर आप्सन डी हमारा करेक्टों का जो क्या होगा, आल आप दाइबव, नेश्ट कूशन है इसमें, डाट डाट इस नौट अ फंडामेंटल प्रोपर्टी आप दापाउडर, कोई भी हमारा पाउडर है, उसकी क्या है, कोई एक फंडामेंटल प्रोपर्टी नहीं है, ऑप्सन क्या है, बल्क डेंसिटी, पार्टिकल सेफ, पार्टिकल नंबर, एंड पार्टिकल वॉल्यूम, यहाँ पर आप देखिए, पार्टिकल सेफ जो क्या है, पार्टिकल नंबर एंड पार्टिकल वॉल्यूम, किसी भी पार्टिकल का सेफ, एंड उसका नंबर, उसका वॉल्यूम, मैंने उसका फर्फेस इरिया यह एक fundamental प्रोपर्टी होती है जिसको हम माइक्रोमेरिटेक्स में study करते हैं बट यहाँ पर जो आपसने है आपका bulk density जो क्या है fundamental प्रोपर्टी नहीं है यहाँ पर आपसने आपका करेक्ट होगा नेच्ट पूश्चन है दा मायक्रोमेरिटेक्स वाज गिवेन तुदा साइंस आंड टेक्नलोजी ओफ्समाल पार्टीक्ड भाई माइक्रोमेरिटेक्स जो हमारा टर्म है उसको दिया गया small प्रोपर्टिक्ल की कि कि फंडामेंटर प्रोपर्टीज को कुछ मों करने के लिए उसी टर्म को हम मायक्रोमेटिक्स करते हैं तो यह जो साइंस अंड टेक्नालोजी से किस साइंटिस ने दिया यह इंप्टरन कुस्न है क्योंकि जो I see I किसी सब्सक्राइब को चैब कुछिए चैब को सब्सक्राइब हुआ कि इसको अपने मांड में सेट करना होगा क्योंकि यहां पर बी आपका करेक्ट यूंने माक्रोवडार्टिक टर्म को दिया था नेम थोड़ा फ़न है तो आपको अच्छे से याद हो जाना चाहिए नेक्स कुछिचन क्या है इसमें particle size can be determined by particle size को हम कैसे determined करते हैं सीविंग method sedimentation method conductivity method and all-off-dyebab तो हम particle size को अगर determine करना है तो हम इन सभी को यूज कर सकते हैं इसमें जितने भी method हैं इन सभी method को हम किसी एक भी method को apply करके अराम से कर सकते हैं तो इस यूज़ फोर डिटर्माइनिंग टोटल सर्फेस एरिया ऑफ दा पाउडर्स कौन सा ऐसा एक्विपमेंट है ऑप्संस को देखिए जिसको हम यूज़ करते हैं सर्फेस एरिया को डिटर्माइन करने के लिए काउटर काउंटर एडरिसन पीपेट सेर बॉक्स एंड शुर करा देंगे यहां पर करेक्ट आप्सन के अगर हम बात करें कि कौन सा एक्विपमेंट हम यूज़ करते हैं किसी भी पाउडर के टोटल सर्फेस एरिया को डिटर्माइन करने के लिए तो हमारा ऑप्संट यहां पर करेक्ट है जो क्या है सोरॉप्टो मीटर नेक्स्कूशन पार्टिकल की प्रोपर्टि आपने करता है इसमें सीबिंग मेथड़ इस फोर साइडिस्रीविशन एनालीसिस अप पाउडर दाट डिसद्वांटेज आफ दिस मेथड जो मारा सीबिंग मेथड है जिसमें हम सीफ की उज़ करते हैं कई ने गई बरागर के नंबर की सीफ होते हैं जिसको हम यूज करते हैं फिर सीफ सेकर जो मा और सीफ से रिक्वैड एंड टेडियास अंड टाइम कंजूमिंग तो इसमें से कुम सायता है कि दिसद्वांटेय्ज सेब्ग मेथड का यहां पर ऑप्सन भी हमारा करेक्ट है क्योंकि हम सीबिंग मैथड है क्यों कि जो हम सीबिंग METOD ब्सक्ति देकर ही हमारे हम सभी दो लाया तो वहां पर अट्रेशन भी घरस्टन होता है वह एक दूसरे से क्या है लड़ते हैं टक्राते हैं तो जिससे वो टूट जाते हैं यही में उसका डिसर्वाइडवांटेज है यहाँ पर लाय पर यहाँ पर आप्सन दी हमारा क्रेक्ट है यह भी एक नेम इक्वेशन है फो इसको भी आपको बाइंड में सेट अप करना है has quality equation the rate of sedimentation of particles is directly proportional to कोई भी आप जो rate of sedimentation of particles की directly proportional होती है particles save के, particles size के particles color यहां पर option आप b पर फोड़ा मिज़र डाली particle size मिज़ का है जितना size बड़ा होगा वो इतनी यल्दी sediment होगा तो हमारा directly proportional होता है particle size के यहां option B हमारा यहां पर correct है जो क्या है particle size next question है इसमें the instrument used for measuring particle volume is particle volume को measure करने के लिए कौन सा instrument होता है पिक्नोमेटर, counter counter and recent pipette and उस्ट वाल्ड बिसकोमेटर तो यहां पर हमारा correct answer क्या है counter counter जिसको हम उस करते हैं किसी भी particle का volume पता करने के लिए next question है according to stock equation the sedimentation rate is inversely proportional to stock equation के according to sedimentation rate होता है वो inversely किसके proportional होता है diameter of the particles, density of the particles, viscosity of the medium and आलब दाबर यहां पर option आपका C correct है जो क्या है viscosity of the medium, next question क्या है मारा इसमें high angle of repose of the granules indicates miss high angle of repose होगा जैसे आप इसको प्रेटकल भी कियोंगे तो उसमें क्या होता है क्या indicate करता है granules के rough surface area of the granules, small surface area of the granules, high porosity of the granules and high bulk density of the granules इसमें आपका एक correct है जो क्या है rough surface area of the granules क्योंकि जो हमारे जितने रफ होंगे वो उतना ही angle provide कराएंगे इतने ही ankle लेंगे और उतना ही हमारा angle of repose हमारा calculation में आएगा, next question is the average particle size of powder simple can be determined by end munson's equation यह क्या हमारा true है या false है the average particle size of powder simple can be determined by end munson's equation यह आप कुस्टन पर थोड़ा नज़र डलिएगा यहां पर क्या है जिसे पूंच रहा है कि यह जो average particle size है powder का उसमें हम कौन सा equation use करते हैं determine करने के लिए average particle size को तो यहां पर option यह हमारा character है जो क्या है true है next question है free flowing powder sample can be determined by free flowing powder होते है अब really miss flow कर रहा है तो उसको हम कैसे determine करेंगे intermediate angle of repose large angle of repose smaller angle of repose and non-off है यहां पर option हमारा secret है जो क्या है smaller angle of repose next क्या है porosity of a porous powder can be defined as as options को देख लेते हैं void volume upon bulk volume bulk volume upon true volume bulk volume upon void volume and true volume upon bulk volume यहां पर क्या है porosity of a porous powder can be defined as means कैसे define करेंगे तो यहां पर हमारा option correct है a जो क्या हमारा void volume upon bulk volume next question है इसमें हमारा counter counter method does not give information regarding the particle size particle shape particle volume and both B and C तो यहां पर जो counter counter method है उसको हमने क्या है कौन सा information किसके recording हो नहीं देता है तो यहां पर option हमारा D correct है both B and particle shape and particle volume वो क्या हमारा counter counter गया बताता है particle size के बारे में ना कि particle shape and particle volume के बारे में next है mercury displacement method used to determine granule density, granule volume, granule diameter and granule area यहां पर हमारा option A correct है जो क्या है granule density जिसको हम mercury displacement method से determine करते हैं next question है next question है हमारा इसमें for good flow properties angle of repose should be 0 degree greater than 40 degree less than 30 degree and 30 to 40 degree यहां पर हमारा option C correct है क्योंकि अगर angle of repose हमारा less होगा तो उसकी flow property होगी वो उतनी अच्छी होगी less than 30 degree यहां पर option C हमारा correct है next question है stocks law cannot be used if the Reynolds number is more than यहां पर यहां पर क्या है 2.0 0.2 1.0 and 0 यहां पर option हमारा B correct है 0.2 जो क्या है अगर हमारा Reynolds number 0.2 से ज्यादा होगा stocks law क्या करेगा cannot be used if the Reynolds number यहां पर stocks law follow नहीं होगा stock law हमारा उसको हम use नहीं कर पाएंगे कि अगर 0.2 से नीचे होगा हमारा 0.2 से अगर हमारा उपर होगा Reynolds number next question है in counter counter as particle travel through the orifice the event that occurs is conductance between the electrodes increases resistance between the electrodes increases transmittance between the electrodes decreases and resistance between the electrodes decreases means क्या है counter counter as particle travel through the orifice the event क्या event होता क्या वहां पर क्या घटना होती है यहां पर option हमारा बी करेक्ट है जो क्या है resistance होता है बेड़ेविंदा electrodes जो उसके बीच में electrodes की बीच में resistance increase होता है next question है use of an ordinary microscope particle volume measurement, sedimentation, sieving and optical microscopy यहां पर option D हमारा क्योंकि जो ordinary microscope है उसको हम optical microscopy के लिए use करते हैं next stage में हमारा all particles pass through 20 number sieve not more than 40% through 60 number sieve तो उसको हम क्या करेंगे very fine powder fine हो गया coarse है and very coarse कोई भी ऐसा हमारा powder है जो क्या है 20 number sieve से तो fully pass कर गया but लेकिन अगर हम 60 number sieve ले तो उसमें के ओल 40% particle ही pass कर पा रहे हैं तो हमारा powder किस quality होगा किस category में आएगा very fine में, fine में, coarse में and very coarse में यहां पर option C आपका correct है तो उस powder को हम रखेंगे coarse powder की category में next question is surface area per unit volume और per unit weight specific surface तो उसको हम क्या कहेंगे जो हमारा term आएगा surface area कहेंगे particle shape होगा या particle size होगा में इसको भी surface area per unit volume और per unit weight है तो हम क्या कहेंगे उसको हम कहेंगे specific surface option A हमारा करेक्ट होगा next question is the ratio of void volume to bulk volume is known as tapped density, porosity, granule volume and bulk density यहाँ पर option हमारा de-correct होगा क्योंकि अगर ratio of void volume and bulk volume की अगर हम बात करें तो हाँ पर हमारा bulk density होता है next question है हमारा इसमे an important consideration in packaging of powders densities of particles packing arrangement, bulkness and flow properties यहाँ पर option हमारा secret है क्योंकि एक है important consideration during packaging of powders next question है हमारा इसमे the size range of sedimentation may be used 0.5 to 500 micrometer 1 to 200 micrometer 5.0 to 15 500 micrometer and 0.2 to 200 micrometer means क्या है कौन सा size range क्या है sedimentation को क्या है means sedimentation हो सकता है यहाँ पर हमारा option B correct है 1 to 200 micrometer the size range of sedimentation may be used 1 to 200 micrometer option B is correct next question है next question है if kars compressibility index is between 26 to 31 then flow will be kars compressibility index अगर हमारा 26 to 31 अगर हम इस point को यहाँ पर discuss नहीं कर सकते हम इसको आपको लेक्चर में discuss करेंगे कि हमारा kars compressibility क्या हमारी bulk density क्या होती है इस अब को हम discuss करेंगे यहाँ पर आपके MCQS को देखेंगे उसका correct answer क्या है उसका थोड़ा सा short term देखिए यहाँ पर क्या 26 to 31 हमारा होगा तो तो देन flow हमारा कैसा होगा poor, excellent, passable and very very poor तो यहाँ परा option हमारा एक रेक्ट है poor होगा जो हमारा powder की flow होगा तो हमारा poor होगा next क्या है harsner ratio is bulk density upon tap density bulk volume upon void volume void volume upon bulk volume tap density oblique bulk density यहाँ पर option D हमारा correct है जो harsner ratio होता है tap density oblique bulk density होता है next क्या है the powder having low bulk density or large bulk volume is known as कोई भी हमारा powder है जिसकी क्या है low bulk density है but it has large bulk volume उस powder को हम क्या करेंगे light powder, heavy powder, bulk powder और granular powder यहाँ पर option हमारा एक करेंगे हमारा क्या होगा light powder means बहुत थलका powder होगा next क्या है हमारा anderson pipette is widely used method to determine particle size by microscopy method sedimentation method seeping method and all of the above यहाँ पर यहाँ पर जो हमारा correct option होगो क्या है हमारा sedimentation method जो क्या है हमारा option B है जो addreson pipette में यहाँ उस किया जाता है particle size को determine करने के लिए porosity is expressed in millimeter, gram, millimeter, percentage and newton यहाँ पर option C है हमारा correct है क्योंकि porosity को हम percentage में क्या है express करते हैं next question क्या है हमारा endreson apparatus consist of जो हमारा endreson apparatus हो क्या consist करता है reference electrode pipette glass electrode and hydrogen electrode अभी तक है जैसे हमने प्रीवेस question में देखा था जो endreson pipette होता है तो यहाँ पर आप्सन हमारा भी correct होगा क्योंकि इसका पूरा नाम होता है endreson pipette next क्या है the physical, chemical and pharmacological properties of a drug directly affected by size, surface area, both of above, none of above यहाँ पर क्या है जो कोई भी जो फिजिकल गेम करें pharmacological property यह उसकों drug कौन से इसी property जो क्या है directly effect करती है हमारे drug को यहाँ पर हमारा क्या है both A and B हमारा size and surface area हमारा दोनों effect कर सकता है next क्या है the unit of particle size used in kilometer, centimeter, millimeter, or micrometer हमारा option D correct है क्योंकि हम particle size को micrometer में determine करते है next question क्या है particle size with diameter of 0.5 to 1.0 micrometer is useful for emulsion, suspension, both above, none above यहाँ पर option C हमारा correct होगा क्योंकि जो हमारा particle size होता है जैसे emulsion suspension में particles होते है and emulsion में क्या है, globules होते है उन दूनों में अगर हमारा particle के कोई भी particle है global size is 0.5 to 1.0 micrometer में के भी सुआ तो हमारे लिए बहुत useful रहेगा next question क्या है is that that is the number of particles per unit weight particle volume, particle number, particle mean and particle weight यहाँ पर हमारा option B correct है क्योंकि particle number क्या है is the number of particles जैसे particle number से आप रिलेट करें तो is the number of particles question से रिलेट भी कर रहा है particle number is the number of particles per unit weight next question क्या है that that technique is utilized for estimation of surface diameter air permeability, vacuum, filtration and non-off diameter कौन सी technique क्योंकि करते है utilize करने के लिए utilize for estimation of surface diameter surface diameter के लिए को हम determine करने के लिए option A हमारा correct होगा जो क्या है air permeability next question क्या है हमारा इसमें the size of sphere is freely stated in term of its area, radius, diameter and volume option यहाँ पर हमारा C correct होगा क्योंकि जो किसी भी स्फेयर में जो freely stated होते हैं particle या कोई भी size है तो क्या है वो diameter में होते हैं वो अपने diameter में ही वो stated रहते हैं किसी भी स्फेयर में next क्या है helium pycnometer is used to determine size, true density, sedimentation rate and surface area यहाँ पर option हमारा B correct है true density को हम determine करने के लिए helium pycnometer का use करते हैं next question है for a non-porous material, bulk volume is equal to किसी भी non-porous material के लिए हमारा bulk volume क्या होगा किसके equal होता है thickness के, diameter के, true volume के और frayability के लिए तो यहाँ पर हमारा true volume का जो कोई भी non-porous material का bulk volume क्या है उसके true volume के equal होता है next question is dart dart is not a type of packing कौन सा ऐसा टाइप है जो packing नहीं है closest closest rhombohedral and triangular यहाँ पर closest में बहुत closely and closest मतलब हलकी packing अगर आप देखिए closest में बहुत tightly packed and loosest मतलब बहुत हलका जिसे बहुत loosely packed and rhombohedral मिस इसको हम दोनों के bit-bin मान सकते है and triangular जो हमारा correct आप आपन है क्योंकि एक triangular जो है यह एक angle के बारे में बता रहा है मिस त्रिकोंड यह ना कि यह packing के बारे में बता रहा है next question क्या है dot dot density is not the type of density कौन सी है जो density के एक type नहीं है true bulk granule and volume यहां पर हमारा क्या है option D हमारा correct है क्योंकि volume density नहीं होता next question dot dot density is defined as the ratio of the given mass of powder and its bulk volume granule true density bulk density and none of these यहां पर option हमारा C character जो क्या है bulk bulk density is defined as the ratio of given mass of powder and its bulk volume next question क्या हमारा dot dot increases with decrease in particle size यहां पर options को देखे tapped volume tapped density bulkness and none of these means क्या है कौन साइस चीज है जो increase करेगा with decrease in particle size अगर हमारा particle size decrease करेगा तो क्या increase होगा bulkness हमारा increase होगा अगर हमारा particle size decrease होता है next question है poor flow of the powder is due to poor flow किस region के कारण होता है cohesiveness addition between particles and container physical interlocking of particles and all of these यहां पर हमारा option be correct है कोई यह वारा particle cohesiveness है या अधियर कर जा रहा है या फिजिकल interlocking हो जा रही है तो यह सभी effect क्या है उसको effect करेंगे उसके powder के flow को next question है flow property of particles can be enhanced by किसके द्वारा हम flow property बढ़ा सकते हैं options है altering particle size altering particle shape altering surface force and all of the above यहां पर option D हमारा correct है हम इसमें से किसी का भी अगर use करते हैं alter कर दें particle size को गटा बढ़ा दें particle size को हम क्या कर दें particle shape को change कर दें particle shape जो surface force है उसको अगर हम अगर alter कर दें change कर दें तो इन सभी से क्या होगा हमारा flow property कहा है enhance होगी next question है हमारा dot dot use for determining particle size distribution कौन सा है क्या यूज करते हैं open melting point apparatus potentiometer and addreson apparatus यहां पर option D हमारा correct है addreson apparatus जिसको हम यूज करते हैं determine करने के लिए particle size distribution next question है optical microscopy is used for determination of particle size in the range of 0.222 100 mm 0.022 10 mm 0.002 200 mm and 0.0002 200 mm इसके है optical microscopy यूज की जाती है determination के लिए particle size कितने range में यहां पर option हमारा एक correct है 0.2 200 mm जो हमारा particle size होता है उसको हम optical microscopy का यूज करके determine करते हैं इसके the right property नहीं है powder की हमारा last question क्या है dot dot is the logarithm of particle size equivalent to 50% on the probability scale option क्या है standard point reference point freezing point and boiling point यहां पर हमारा option B क्या है reference point is the logarithm of particle size equivalent to 50% on the probability scale यहां पर option B हमारा correct होगा so here is the end of the video हमने all questions को cover कर लिया है and I hope आपको सभी questions अच्छे लेंगे आपको फुल वीडियो देखना है सभी questions को अच्छे से prepare कर लेना है लाइक सब्सक्राइब आए वीडियो सब्सक्राइब आए चैनल latest on pharmacy next lecture में हम मिलने माले इसके second part वीडियो के साथ so thank you